देख पाल करन वाले आवास्ते चनौतियां कि तुसी जीवन दे आकरी समाव बिता रहे व्यक्तिदी सेवा कर रहे हो अजेहा करना बहुती संतोग जनक होंदा है पर एक ठकादेन वाला अनुपव भी हो सकता है अध्यान दे अनुसार जेकर समबाल प्रदान करन वाला इंसान अपना त्यान न रखे ताँ ओ उदासी जाने डिप्रेशन अटे होड़ श्रीरिक भी परिशानियां नो शिकार हो जानदा है अटे बिमार भी पैसकता है जदो मैं समबाल प्रदान कार रहे लोगा नाल काम करती है खास तोर के साउथ एशन फैमिलीज जित्थे की लोग अथे दे सिस्टम में समझ नहीं सकते एपरिवार ज्यादा तर परिवासी लोकां दे हन पिछे जदी मुलकां वीचे जहो जहा सहारा सानों गुवांडियां रिष्टदारां परिवार दे लोकां तो मिलदा है ओ एथे नहीं है कई वार परिवार ता अपने गुवांडियनों जानदे तक नहीं होंदे सही है ना एथे नादे बड़े जोड़े परिवार होंदे हन नानस्दी की दोस जा रिष्टदार हन इस कारण अथे सहारे दी बहुत कमी होंदी है कई वार कारविच छोटे बच्चे होंदे हन कारविच ममी डैडी भी होंदे हन पर उदोनों काम काम करदे हन इस वास्ते बिमार व्यक्ति दी सेवा करना बहुत ही मुश्किल हो जान्दा है ना चान्ते हुए भी उन्हानों अपने प्यारे न्यू लॉंग टर्म केर वेच पॉन्दा मुश्किल फैसला लेना पैन्दा है स्वैसम बाल दी महत्तिता जिदन तुसे किसीनों सेवा प्रदान कार रहे हो ता एवी बहुत जरूरी हो जान्दा है कि तुसी अपनी सेहत दावी त्यान रखो जिसनों सेल्फ केर आख देहान मैं तो हानों अपने एक नीजे अनुपव बारे दसना चाहांगी मेरी पिछली नौकरी वेच एक स्टाफ मेंबर सी जिसी दादी बहुत बिमार सी अते उस दादी दी संबाल उस मेरी सहेली दी मम्मी कर दी सी पर उस मम्मी ने अपना त्यान कदी खुद नहीं सी रखेया उजी मम्मी बिमार पैन लग पई ते उननुस रजरी करौनी पई इस वास्ते दादी ने लौंग टम केर विच पाना पया सो एह मसले हन जो असी इस खेतर विच कम कर दे होए देखते हैं संबाल प्रदान टर्न वाली व्यक्ती मौत नाल जूज रहे अपने प्यारे नाल जज़बाती रूप विच विज जूड जान दे हन कई वार खास करके साउटेशन कम्यूटी दे लोग अपने नाल बहुत तक्का करते हन कई वार असी अपने आपनो लोडों वाद जिम्मेदार मैसूस करते हन ओ बहुत जादा फिकर मंद हो जान दे हन जिस कारण ओ बिमार रहन लग पैन दे हन लोग गमगीन हो जान दे हन उदासी दा शिकार हो जान दे हन पिठ दर्द, सिर दर्द अते बलड प्रेशर दी शिकायत कर दे हन ऐ गल अजीब चापदी है पर जदो मैं ग्रूप सेशन्स करती हैं ता ऐ गल मैं औरता नाल खास दोरके करती हैं जेकर कमरे विच वी ओरता ने ता वी विच उन्नी नोपिठ विदेहेटले हिस्से विच दर्द, जासीर विच दर्दी शिकायत रहन दी है संभाल प्रदान करना कम्यूटी विच बहुत वढ़ेटा मसला है एब बहुत जरूरी होंदा है कि सेवा प्रदान कार रहे व्यक्ति नाल अपना त्यानमी तुसी जरूरी रखो संभाल प्रदान करन वाले दा ठक जाना की है? अगर तनाव जा स्ट्रेस तास सही समय ते इलाज ना किता जावे ताँ ओ केर्गिवर बर्नाउट बन जानता है इस तास मतलब है कि सेवाल प्रदान करन वाले व्यक्ति आप ही अनेक शरीरी दे मानसी करोगां दा शिकार हो रहा है एहो जेहा व्यक्ति हर वेले अपने प्यारे दे बारे सोचता रहना है जो की मौत दे आकरी समय नाल जूज रहा है ओ सोचते हन की हर चीज नो सही करना उना दी ही जिम्मेदारी हुन दी है अगर कोई चीज सही नहीं है ता ओ अपने आपने दोशी महसूस कर दे हन कई वार सेवा प्रदान कार रहा वेक्ति बहुत ही कफा अते गुस्से विच रहनदा है ओ सिस्टम उत्ते कदी अपने आप उत्ते कदी भिम्यार वेक्ति ते कदी राब उत्ते गुस्सा रहनदा है अते फिर ओ अपने आपने आपने दोश्टी समझन लग पेंदा है ते ठाक जाओगे अते बिमार रहन लग जाओगे अपने तनाव नुकाबू करन लई उपाओ इस वीडियो जरीए मैं तो हड़े नाल अपने तनाव नुकाबू करन दे कुछ तरीके संजे करना चाहांगी पहला सब तो जरूरी है कि तुसी अपने जज़बात नुकबूल करो अपने ज़बात नुकबूल करना बहुत जरूरी है अपने अपाव नावा नुजाहिर करो उनना बारे गाल करो अगर तुसी अपने अपाव नावा बारे गाल नहीं करोगे ता तो हाड़ी हालत एक प्र अगर लोड़ पवेता मदद मंगों मदद मंगन वेले बिल्कुल ना चिजगों लोग अक्सर मदद मंगन तो बहुत ही हिचक चाउंदे हान अते शर्म महसूस कर दे हान खास्तोर के साउथेशन मूल दे लोग ओ सोच दे हान कि जे ना सुनना पया जा कोई नराज हो गया तो ह अनो एनना गलान तो कब रहों दी लोड़ बिल्कुल नहीं है तुसी अपने पड़ोसी, दोस्त, रिष्टेदार अते सिस्टम तो मदद मांग सकते हो और भी बिना किसी शर्म महसूस कीते है अपने खान पीन ता त्यान रखो अते नियमित रूप विच वर्जिश करो वर् आस ते टाइम कड़ो, कोई किताब पड़ो, तीवी ते अपना मन पसंद प्रोग्राम देखो, अपने मन पसंद संगीत सुनो, अपने बैक्यार दा नजारा देखो, अपने जद्धी मुल्क कॉल करो अते अपने प्यारा नलगाल करो, जितना हो सक्के ग्ञाने कठा करो, की करना है, किस तरह करना है, अतिक कदों करना है, यह तो हनो और वाले समय ले त्यार करेगा, बहर कम्यूनिटी विच बहुत जानकारी है, बस तो हनो एक फोन कॉल करन दी लोड है